चीडियों के गाने की आवास आ रही है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है हमारे हरे भरे गार्डन में बहुत ज्यादा आता हावा चलती है ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी जंगल में बैठा हूँ तासी हावा किसी खंडी लग रही है न अरे इसे अपना ही घर समझो तुम्हे अपने छोटे घर पर वापस नहीं जाना होगा न लेकिन हाँ अभी यह थोड़ी भीड हो गई है न बिल्कुत सही कहा इसलिए थंडी हावा थोड़ी से गर्म लग रही है मुझे अमीद है अप कोई तो वापस जाएगा यह फिर से शुरू हो गया मैं जा रहा हूँ तुम्हें परिशारी हो रही है न सच में यह तो बहुत बुरी बात है अच्छा तो अब मैं चलते हूँ शेजुका फिर मिलेंगे यह क्या बात हुई हवा इस तीवी अच्छी नहीं चल रही थी अब मैं खिर की खोलो तो कबाड़ी वाला या भकार वाला या कोई भी चीज टीवी कप्यूटर फ्रेंच चुपो जो बहुत गर्मी है डोरे मौन तुम्हें पता है सुनियों के घर पे बहुत थंडी और ताजी हवा चल रही थी चाँ ताजी और थंडी हवा तुम कुछ कर सकते हो डोरे मौन अच्छा एडिया है चलो मैं कोई गैजट निकालता हूँ बाशो फैज यह तान थोड़ा अजीब है अगर तुम इससे हवा करोगे तो यह किसी भी तरह की हवा को कंट्रोल कर पाएगा किसी भी तरह की हवा तुम्हें हवा कब चलानी है उसके लिए टाइम सेट कर दो और खंडी हवा इससे दिशा एज़स्ट कर दो और फिर इसकी म चिडियों के गानी की आवाज और नदी की अवाद सुनाई दी रही है चलो अलग-अलग हवा करने की कोशिच करते हैं अब बरफील हवा शुरू करो ये लो अच्छा थीक है मैं अभी इससे बतल देता हूं और अब सौथ आलेंड की हवा ये लो मैं बस गया यहां गर्म है यह मीटे मीटे बालों की खुश बुआ रही है बताओ ये हवा कैसी लग रही है तुम्हें वा ये सच में किसी तरह की भी हवा चला सकती है हाँ किसी बेतारे की हवा अब मैं सुमाल करूंगा तुम क्या करने वाले हो जो बता कुछ मज़ेदार करूंगा कितना अच्छा लग रहा है यहां क्या मैं यहां रोज आ सकता हूं सुन्यों बिवल तुम्हा सकते हो अब यहां पर ट्रॉपिकल जंगल की गर्म और नम हवा चला दो यह जली हवा यहां चला कर्म हवा रही है यहां बहुत कर्मी है यह क्या हो रहा है अरे नहीं मुझे लगाई था कुछ गर्बर है यह सब तुम दोरो की वज़े से हुआ है अच्छा तुम यह करना था तुम्हें मुझे लगाई था कुछ गर्बर है यह सब तुम दोरो की वज़े से हुआ है ना नविटा क्या क्या हुआ सुनियो शुक्रिया तुमने बचा लिया जियान घर वापस नहीं जा रहा था ना इसलिए अरे हाँ शुक्रिया ठीक है अब तो तुम्हारा काम हो गया ना मुझे कुछ दिर और इस्तिबाल करना है अब किसे परिशान करने वाले हो तुम चिंता बात करो डूरे मौन मैं कुछ नहीं करूंगा किसी मुझीबत में मत बसना हां क्या इस फैन से हां मैं तुम्हारे लिए अच्छी हवा चला सकता हूं शुक्रिया ये लो वाह बहुत अच्छी हवा है ये पूलों के खेट की ताजी ताजी हवा है काफी ताजी है ये तो मॉडल प्लेन है उस तरफ मच जाओ अरे वो तो अटक गया है बस देखती जाओ तेज हवा हवा इस तरफ आओ पकड लिया ये लो बहुत बहुत शुक्रिया इसे तो बहुत तरीकों से इस्तमाल किया जा सकता है तो लो और करशिश करते है पता नहीं नोबिता क्या कर रहा हूँगा बस वो जोश जोश में गैजटेट का गलत इस्तमाल ना कर दे हवा बिलकुल नहीं चल रही बिलकुल भी नहीं नोबिता क्या मैं इसे इस्तमाल कर सकती हो हाँ बिलकुल तो थोड़ी तासी हवा हो जाए क्या हवा चल रही है अच्छी हवा है चलो चलो खेलो देखो अच्छा करना जीतना है हमें पेस हवा वा बहुत परिया यह लो नहीं यहू यहू क्या शॉट पर है मैंने कुछ जादा ही कह दिया आज भी हम खाली बैठे हैं कोई ग्राहक नहीं आ रहा मैं यह खाने की खुश्बू आली हवा पुरे शहर में पहला देता हूँ यह लो प्लीज लाइन में आये नोविदा को बहुत देर हो गई है मुझे कुछ ठेक नहीं लग रहा सरूर कुछ गलत हुआ होगा अरे जियान तुम और इतना सारा सामान वो मॉम को सर्दी हो गई है न इसलिए इतनी जादा मेनत क्या तुम कुछ कर सकते हो हाँ मेरे पास एक अच्छा इडिया है हाँ राज्टे पे चॉलने वाली बोर्ट चलो ध्यान से जाना अरे वाल बहुत अच्छे ठीक है और देज हवा और देज और देज पता नहीं नो पता कहां पर होगा हटो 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 रास्ते से हट जाओ अच्छा हुआ तुम लोग आ गए तुम लोग आ गए तुमारी बचे से मेरा काम आसान हो गया अरे हां मुझे एक बहुत अच्छा इडिया आया है इंसानों को उठाने के लिए सबसे तेज हवा मीचे से उपर हां क्या बात है चलो इस हवा पर घुमते हैं क्या मेसा कर सकते हैं एक दो यह को मज़ेदार लग रहा है इसका तुम भी को शुष्षा इसका तुम भी को शुष्षा एक तो हां क्या क्या कहरें तुम ठीक है सब को नीचे से उपर उठाने के लिए सबसे तेज हवा इलो इलो इंद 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 झाल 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 फाल खाल शेल हमा मैं जो पना सम्झेक है कि अच्छें गैश जरी आपम करने एखल सेख़ा। अरे नहीं अरे नहीं! मेरी हे गलती है नहीं भर देती है और मुद्सक नोबता का फिना भीना शोके बोड़ समझे वो फैन देती है आज तो बहुत मज़ा आया नो पिता वापस दो मुझे पता है तुमने कोई गलत काम किया होगा और ज़रूर तुम मुसीबत में भी बड़े होगे क्यों है न क्योंकि तुम बहुत बुरे लड़के हो नो पिता मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है तुम हमेशा कोई ना कोई गलत काम ही करते हो पर मैंने कुछ नहीं किया अरे क्या हो गया हम अंदर नहीं जा सकते जब तक घर में हवा शांत नहीं हो जाती सच में डोरे मान तुम हमेशा गलत काम करते हो अरे नहीं